बीजेपी के नेता वापस में ही एक दूसरे की पॉल खोलने लगे हैं एक दूसरे पर ब्रस्ट चार की आरोप लगाने लगे हैं मीडिये के सामने आरोपों की चिठ्थियां दिखाने लगे हैं जिसे देखकर तो लगता है कि बीजेपी की वाशिंग मशीन ने अब काम करना बंद कर दिया है इसी वजह से बीजेपी के लोग ही अब एक दूसरे के काले कारणामों को बाहर लाने लगे हैं जहां एक तरफ योगे दित्यनाथ माफिया मुक्त यूपी की बात करते हैं वहीं उनके नेता उनकी ही कुर्सी के नीचे आवेत कारुबार कर रहे हैं द्रसल ब बालियान पर आरोब लगाते हुए कहा है कि बालियान ने हाल ही में आठ सो बीगा जमीन खरीदी है मंतरी पत का इस्तेमाल कर चिलर प्रांट लगाए हैं और इफकों में भी साजुदारी की है इसके साथ ही उन्होंने आगे कहा कि संजीब बालियान ने कई आपराधिक ने इस्तेमाल किया है यह सभी आरोब संगीत सोम के लेटर हेड पर जारी हुए है और दोस्तों सबसे बड़ा आरोब संगीत सोम ने बालियान पर यह लगाया है कि वह सपा नेताओं के साथ स्टील प्लांट के कारोबार में साजी है अपर तो शायद संजीब बालियान अपरादियों को सर्रक्षण देने वाला बता दिया है वैसे बीजेपी के लिए नरिद मोदी के लिए गड़ी बड़ी मुश्किल गुजर रही होगी क्योंकि अभी तक तो वह एंटीय में शामिल अपने गडबंधन पार्टियों के ही मसले में उलजे हुए थे कि अब दूसरी तरफ संजीव बालियान के मित्र संजीव खर्दू ने संगीत सोम को 10 करोड की मानहानी का नोटिस भी भीज दिया है जिससे देखकर लगता है कि बीजेपी में आप से कले अब खुलकर सामने आ रही हैं खुब प्रेस कॉंफरेंस हो रही हैं लेकिन आप देखना य आमिशा कब तक अपने पूर मंतिर के घर पर CBI, ED या Income Tax को भीजते हैं यही आरोप अगर किसी विपक्षी नेता पर लगे होते तो अब तक उसे जेल भीज दिया गया होता लेकिन अपने नेता उपर नरिंद मोधी कुछ नहीं बोल रहे हैं वैसे बोलने के लिए बचा भ लगरा है कि बीजेपी के नेता अपनी ही पार्टी के लोगों को कुछ खास पसंद नहीं कर रहे हैं लेकिन यहां पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर यह आरोप किसी विपक्ष के नेता पर लगे होते तो हमारा मेंस्ट्रीम मीडिया डिबेट करते करते नहीं ठकता को उठाएगा यह हमेशों की तरह सद्दारी पार्टी के लोगों का ब्रस्ट चार में नाम आने के बाद अपनी कान आखना सब बंद कर लेगा विस अब देखना यह होगा कि संजीब बालियान पर कितनी जाच होती है कितना संगीत सोम के आरोपों को बीजेपी सीरियस लेत कर दो होगा है कि कि अजय आई हो अचंड़ाफा कि की उजय अवंगा ल girवा होगा है